तो फ्रेंड्स, तैयार हो जाओ देखने के लिए कि मैंने MARCH के महीने में कौन-कौन से नए पौधे लिए हैं नर्सरी से। वैसे तो लिए हैं थोड़े से ही प्लांट, लेकिन इसकी खुशी इतनी ज़्यादा है कि उस खुशी को मैं एक्सप्रेस नहीं कर पा रही हूँ। और ये कैलेडियम का पौधा लाल लाल नए नए पत्ते निकाल रहा है।
Hello love you nature family, कैसे हो आप लोग और आपके प्लांट्स कैसे हैं। ये तो है कैलेंडुला के फ्लावर जिनका टाइम अब ख़त्म होने जा रहा है और ये है बेबी सन रोज़ और इसका ये फर्स्ट फ्लावर आया है एक छोटे से मटके में। तो जिनका समय पूरा हो गया है उनके फ्लावर छोटे होने लग गए हैं और अब जिनको खिलने की टाइम आ रहा है वो अब, अ, फ्लावरिंग भी कर रहे हैं। तो और ये देखिए छोटे-छोटे क्यूट से टाइनी टाइनी वियोला के फ्लावर। तो कैसे लग रहे हैं आपको ये छोटे-छोटे फ्लावर, ये मुझे ज़रूर बताइएगा। आ, ये फ्लावर जो है पेंजी के फ्लावर जैसे कुछ-कुछ लगते हैं। तो इनका नाम वियोला है और वायलेट नेम से भी इन्हें जाना जाता है और इसे मैंने सीड से ग्रो किया था। लगते हैं ना पेंजी के फ्लावर जैसे। पेंजी के फ्लावर इतने बड़े-बड़े, थोड़े बड़े साइज़ के होते हैं, लेकिन ये थोड़े छोटे-छोटे हैं। एक बार तो मैं भी कंफ्यूज हो गई थी कि ये पेंजी है या फिर कोई और फ्लावर है। फिर सर्च किया गूगल पे तो मुझे पता चला कि ये वियोला के फ्लावर्स हैं। और इसके सीड को मैंने इसी रोज़ प्लांट के पॉट में ऊपर से बस स्प्रिंकल कर दिया था और बस इसकी सीड जर्मिनेट हो गए और अब फ्लावरिंग कर रहे हैं। बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग कर रहे हैं। बस ध्यान रखने की बात है कि इनमें पानी की कमी नहीं होनी चाहिए। और कुछ मेरे बालकनी में आज हिबिस्कस खिले हुए हैं पिंक कलर वाले, बहुत ही प्यारा सा शेड है। और ये है गुलाब, लाल गुलाब, जो कि ये खिल रहा है और काफ़ी ऊंचे हो गए हैं तो दिखाने में भी नहीं बनता है। दोस्तों कुछ दिनों से मैंने वीडियो नहीं डाला है, बहुत ही वीडियो डालने में गैपिंग हो रही है मुझे, क्योंकि मैं चली गई थी उड़ीसा, उसके लिए मैं आप लोगों से माफ़ी मांगती हूँ। और ये है जगन्नाथ टेम्पल, तो आप लोग भी दर्शन कर लीजिए। उड़ीसा गई थी और वहाँ से मैं आप लोगों के लिए क्लिपिंग भी लाई हूँ और आगे वीडियो बढ़ाती हूँ और चलती हूँ अपने बालकनी गार्डन में। पाँच दिनों के लिए मैं छुट्टी पे गई थी उड़ीसा और उस दौरान मेरे प्लांट्स काफ़ी डल हो गए थे, जिसको मैं पानी डालने को बोल के गई थी, बिल्कुल ही उसने केयर नहीं की है और पाँच दिनों में सिर्फ एक बार ही शायद पानी डाला था और प्लांट की हालत बुरी हो गई थी, जिसको मैंने रिकॉर्ड भी नहीं किया, सोचा क्या रिकॉर्ड करके दिखाऊं। अ, फिर सूखे झड़े हुए फूल पत्ते काफ़ी हो गए थे। आपकी अगर इच्छा हो तो मैं नेक्स्ट वीडियो में उस क्लिपिंग को डाल दूंगी। और दोस्तों मैंने नर्सरी से कुछ प्लांट खरीदे थे, नर्सरी विजिट आप लोगों के साथ शेयर की थी, तो मैंने क्या प्लांट्स खरीदे हैं चलिए उनको आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ।
फ्रेंड्स, मैंने ज़्यादा कुछ तो प्लांट से लिया नहीं है, गर्मियों वाले ही पौधे लिए हैं जो फ्लावरिंग करते हैं। तो मुझे फ्लावरिंग प्लांट्स भी बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैं एक तो मैंने ये विंग का लिया है और सबके प्राइस भी आप लोगों को बता दूँगी। और मैंने पांच वेराइटी लिया है, पोर्चुलाका का, मॉसरोज का लिया है और काफ़ी डिफरेंट शेड्स हैं सारे, काफ़ी अलग-अलग कलर के हैं और ख़ूबसूरत कलर है। ये पिंक या पर्पल बोल सकते हैं, जैसा भी हो आप मुझे बताइए कि ये पिंक है या पर्पल है। ये क्रीमी येलो सा है और काफ़ी खूबसूरत है। ये हाइब्रिड विंका की प्रजातियां हैं जो थोड़े से कॉस्ट में मिली है मुझे। और ये वाला ऑरेंज कलर का है, देखिए काफ़ी अच्छे से ब्लूम कर रहा है अब तो ये रिपोर्ट करने के बाद। और इसकी रिपोर्टिंग की वीडियो भी मैं इसी वीडियो के साथ आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। और ये येलो कलर का है पोर्चुलाका मॉसरोज, क्या बोलते हैं इसे, पोर्चुलाका या फिर मॉसरोज, I think moss rose ही बोलते हैं। और काफ़ी हरे हरे इसके लीव्स है और बहुत सारी कलियां निकाली हुई हैं इसने। और ये रेड और ऑरेंज के बीच का कलर है, काफ़ी खूबसूरत वाइब्रेंट सा कलर है। और तो ये, ये सारे मैंने प्लांट्स लिए हैं नर्सरी से ख़रीदा है, जो कि गर्मियों में खूब अच्छे से फ्लावरिंग करेंगे। और इसके अलावा मैंने एक इंडोर प्लांट्स अरेलिया का प्लांट लिया है और इस नर्सरी पॉलीथीन में दो लगे हुए थे तो मैंने चुन के ले लिया है ऐसे प्लांट। एक प्लांट मुझे फ्री में मिल जाएगा, इसके रूट से ही ये डबल स्टेम निकल के आया हुआ है। तो इस तरह से मेरे प्लांट हैं और आगे भी दो प्लांट और दिखा रही हूँ मैं और इनके प्राइस बता देती हूँ दोस्तों। तो फ्रेंड्स, ये सारे जो प्लांट्स मैंने यहाँ पे अभी रखे हैं छोटे-छोटे, ये सारे मुझे फिफ्टी रुपीज़ पर मिले हैं। एक पौधा मुझे पचास रुपए में नर्सरी वाले ने दिया है। पता नहीं आपके साइड मॉसरोज का कितना कॉस्ट होगा। हालांकि एक छोटी सी डंडी से भी ये लग जाते हैं, लेकिन मेरे पास इसका मदर प्लांट नहीं था कि मैं इसकी डंडी से इसको या ब्रांच से इसको ग्रो कर सकूं। ना तो मैंने अपने आसपास नेबरहुड में ही देखा है और ना मैं पौधे ज़्यादा किसी से मांगती भी नहीं हूँ। मुझे जो पसंद आता है वो नर्सरी से ख़रीद के ले आती हूँ और उसकी कटिंग ही अपने गार्डन में खुद ग्रो करती हूँ। इस तरह से मेरे पास बहुत सारे पौधे हो जाते हैं। और इसके अलावा मैंने दो और पौधे लिए हैं, वो भी दिखाती हूँ आप लोगों को। और ये है हिबिस्कस। तो दोस्तों इसका कलर अभी मैं नहीं बता रही हूँ, प्लीज़ आप गेस करके मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। ऐसे तो मैं वीडियो के लास्ट में इसका कलर बता दूंगी, बहुत दिनों से मैं इसका कलर ढूंढ रही थी। हो सकता है आप किसी फ्रेंड्स के पास इसका कलर हो ये वाला जो ये कलर मैं ले कर के आई हूँ, पर मुझे बहुत ही ज़्यादा मेरा फेवरेट कलर में से है। पिंक के अलावा वो कलर मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो आप मुझे बताइए कि ये कौन सा है कलर। मैं वीडियो के लास्ट में तो ज़रूर बताऊंगी आप लोगों को कि कौन सा कलर का हिबिस्कस है। और ये एक एडेनियम लाई हूँ। एडेनियम का पौधा मुझे ढाई सौ रुपये में मिला है और वो जो हिबिस्कस आप लोगों के साथ शेयर किया अभी दिखाया है वो मुझे डेढ़ सौ रुपये में मिला है।
बहुत ही खूबसूरत सा एडेनियम का कलर है, डबल पेटल है और डबल कलर है, इसके ऊपर वाइट और रेड का है और छोटे से पॉट में लगा हुआ है जिसकी रिपोर्टिंग मुझे करनी पड़ेगी। आज तो मैं सिर्फ मॉस रोज की ही रिपोर्टिंग करूँगी, एडेनियम की रिपोर्टिंग नहीं करूँगी क्योंकि इसके लिए मुझे स्पेशल सॉइल मिक्सचर बनाना पड़ेगा और जो पुरानी मिट्टी है उसी को रीयूज़ करके मैं इन सारे पौधों की रिपोर्टिंग कर लूँगी। और अरेलिया का प्लांट मैं इसलिए लाई कि ताकि मैं एक छोटा सा ट्रे गार्डन बना सकूँ, तो वो भी जब रिपोर्टिंग करूँगी, ट्रे गार्डन बनाऊँगी तो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। फ़िलहाल विंका और मॉस रोज की रिपोर्टिंग करते हैं। चलिए, नर्सरी से पौधे लाने के बाद मैंने इसे दो से तीन दिन की गैपिंग दे दी थी, रेस्ट को रखा था और अब चलती हूँ इसकी रिपोर्टिंग करने के लिए। तो रिपोर्टिंग के लिए मैंने अपना पुराना सॉइल लिया है, गमले में पड़ी हुई पुरानी मिट्टी थी जिसका मैं रीयूज़ करूँगी और उसको रिफ़्रेश कर दूँगी। मैं पहले अपने इन छोटे-छोटे मॉस रोज को इस बास्केट में लगाऊंगी। ये विंडो बास्केट है और ये है पुरानी मिट्टी जिसको मैंने हवा लगा दिया था, रात भर छोड़ दी थी इस टब में उलट करके। तो ऐसा अगर आपके पास पुरानी मिट्टी हो तो बिल्कुल ना फेंके, मिट्टी बहुत कीमती होती है, सोने की तरह होती है। तो इसको आप रीयूज़ करें, हल्दी डाल ले, इसे रात भर खुले में छोड़ दे, धूप दिखा दे, इस तरह से ये फ्रेश हो जाती है। तो जो मिट्टी आप रीयूज़ में करते हैं उसमें खाद डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है क्योंकि रीयूज़ की हुई जो मिट्टी होती है उसकी न्यूट्रिएंट्स वैल्यू जो होती है काफ़ी कम हो जाती है। उसके लिए हमें हल्दी तो रिफ़्रेश करने के लिए हो गई, फिर से अच्छा करने के लिए हो गई, आप फंजीसाइड भी डाल सकते हो, लेकिन इसकी न्यूट्रिएंट्स वैल्यू बढ़ाने के लिए इसमें मैं बोन मिल डाल रही हूँ और एक कंपोस्ट डालूंगी। वर्मी कंपोस्ट आप डाल सकते हैं मार्केट से ख़रीदा हुआ, या फिर घर में जो आप किचन वेस्ट से बनाते हैं वो भी डाल सकते हैं। तो मैं भर भर के दो मुट्ठी मैंने बोन मिल ले लिया है क्योंकि ये जो पौधे हैं ना फ्लावर करने वाले पौधे हैं, काफ़ी बड़ी मात्रा में, अच्छी मात्रा में फ्लावरिंग करेंगे और इसमें मैं कंपोस्ट डाल रही हूँ, इसलिए इन्हें हैवी फीड की ज़रूरत होगी। तो बस सिर्फ एक बार ही मैं इसे खाद डाल के छोड़ दूँगी और पूरी गर्मी मुझे इसमें कुछ खाद वाद डालने की ज़रूरत नहीं होगी। बस रिपोर्टिंग करते समय ही मैं इसको फर्टिलाइज़ करूँगी। और तीन मुट्ठी मैंने इसमें वर्मी कंपोस्ट का डाल दिया और बहुत ही अच्छे से इसे मिला लेना होगा ताकि एक सार हो जाए, कहीं पे कुछ लम्स जैसे पड़ता है वैसा ना हो, या फिर गिल्टी फिल्टी जो बोलते हैं वो ना हो। तो मैं इस बास्केट में मैं अपने तीन मॉस रोज लगाऊंगी और बाकी के दो मॉस रोज जो हैं मैं अलग से किसी दूसरे पॉट में लगाऊंगी। तो दोस्तों मिट्टी ज़रूर चेक कर लें, कोई गीली मिट्टी ना हो। हालांकि ये सॉइल तो अच्छी है, सैंडी सॉइल में इन्होंने लगाया हुआ है, लेकिन काफ़ी भारी लग रहा था मुझे, इसलिए मैं रिपोर्टिंग कर रही हूँ। और जितनी ज़रूरत होगी बस उतनी ही रखूँगी और बाकी की सारी मिट्टी मैं झाड़ दूंगी इस तरह से। बिल्कुल छोटा सा एक पार्ट रखा है क्योंकि ये तो डंडी से भी लग जाता है ना, ये स्टेम कटिंग से भी ये मॉस रोज़ के प्लांट लग जाते हैं। तो बस एक छोटा सा पार्ट जहाँ पे मैंने देखा कि रूट्स अच्छे से विजिबल हो रहे हैं, बस वही पार्ट रखा है और बारी-बारी मैं इसमें दो और मॉस रोज़ इसमें लगा लूँगी।
और रिपॉटिंग के पंद्रह दिन बाद आप इसमें सीवीड का लिक्विड फर्टिलाइज़र एक बार दे दें तो ये काफ़ी अच्छे से बूस्ट होता है। तो ये है ऑरेंज वाला। किसी भी प्लांट की रिपॉटिंग कर लें तो उसके बाद पॉट को टैप टैप करना ना भूलें, इससे एयर पॉकेट्स निकल जाते हैं। पानी डालने के बाद जो बबल्स आते हैं वो नहीं आएँगे और प्लांट के रूट्स को भी प्रॉब्लम नहीं होगी, वो ख़राब नहीं होगी। और ये जो मॉस रोज़ है इनको मैं दूसरे पॉट में लगाऊँगी और इसकी रिपॉटिंग की वीडियो मैं शॉर्ट वीडियो में डाल दूँगी, तो आप उसे देख सकते हो। और इस तरह से मैंने इस पॉट में इसको रिपॉट किया है और काफ़ी खूबसूरत लग रहे हैं। और दो दिन के बाद तो इस वीडियो के डालने के दो दिन के बाद तो और भी ज़्यादा इसमें फ्लावरिंग आ गई है, तो पानी भी डाल ही देती हूँ। और पीछे आप कलरफुल पत्ते वाला प्लांट देख रहे हो ना, वो कैलेडियम है। और इस मौसम में स्प्रिंग के सीज़न में काफ़ी अच्छे से ये इसके पत्ते निकल रहे हैं और काफ़ी कलरफुल इसके पत्ते निकल रहे हैं। बिल्कुल इसका जो लाल रंग है ना चटक, वो बाहर निकल रहा है। तो अंत में बता देती हूँ दोस्तों, आपने क्या गेस किया होगा कि ये कौन से कलर का हिबिस्कस है, तो मैं बता ही देती हूँ कि ये पर्पल कलर का हिबिस्कस का पौधा है। ये पर्पल कलर के इसके पेटल होंगे और बीच में इसका डार्क रेड कलर का आएगा। तो मैंने बिल्कुल चुन के लिया है और काफ़ी दिनों से मैं इसको ढूंढ
ढूंढ रही थी। और दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट करना ना भूलें और नए फ्रेंड्स है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching और मिलती हूँ आप लोगों के साथ नए वीडियो में। Bye bye, take care. और ये सारे जो फ्लावरिंग प्लांट्स मैंने लिए हैं वो सभी धूप वाले प्लांट्स हैं, तो इन्हें फुल सनलाइट ज़रूर प्रोवाइड करें और तब जाके ये बहुत ही अच्छे से फुल ब्लूमिंग करेंगे, फ्लावरिंग करेंगे।